Hello India, welcome to Indian AI production. Machine learning and data science, beginner to professional, hands on Python course in Hindi. इसमें deep learning algorithm series में आज हम क्या करेंगे, आज हम प्री ट्रेन मॉडल का इस्तेमाल करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, ढेर सारे प्रेडिक्शन करेंगे। तो उस मॉडल का नाम क्या है, उस मॉडल का नाम है VGG16। अब ये VGG16 क्या है, इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। VGG16 was proposed by Karen and Andrew of the Visual Geometry Group Lab of Oxford University in 2014 in the paper Very Deep Convolutional Networks for Large Scale Image Recognition. यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि हर साल कंप्यूटर विजन का एक चैलेंज होता है, मतलब एक कंपटीशन होती है जिसका नाम है I L S V R C, मतलब ImageNet large scale visual recognition challenge. तो इस चैलेंज में क्या होता है, दो बंदों ने पार्टिसिपेट किया था और पार्टिसिपेट करने के बाद उन्होंने क्या किया, सी एन एन मॉडल का इस्तेमाल करके, सी एन एन मॉडल का इस्तेमाल करके उन्होंने क्या किया, एक आर्किटेक्चर क्रिएट किया और उसके बाद उन्होंने क्या किया, 14 मिलियन इमेजेस उसके ऊपर उस मॉडल को ट्रेन किया विथ 1000 क्लासेस और उन्होंने फर्स्ट एंड सेकंड प्लेस जीत लिया। तो ये जो मॉडल है वो अच्छा खासा मॉडल उन्होंने ट्रेन किया था और उसकी जो एक्यूरेसी थी वो 92.7% एक्यूरेसी थी और ये top 5 test accuracy ImageNet dataset के ऊपर है। इमेजनेट डेटासेट मतलब 14,000 मिलियंस इमेजेस है, बिलोंग्स टू 1000 क्लासेस। आप VGG16 जो सी एन एन मॉडल का आर्किटेक्चर है उसके बारे में आप स्टडी करना चाहते हो, उसको डीप में पढ़ना चाहते हो, तो यहाँ पे एक ऑलरेडी पेपर है deep very convolutional networks for large scale image recognition. इस पेपर की मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप इसका एब्स्ट्रैक्ट पढ़ सकते हो। यहाँ पे उन्होंने क्या किया, three by three convolution filter का इस्तेमाल किया है। आप इस मॉडल का आर्किटेक्चर देखना चाहते हो तो आपको क्या करना है, जस्ट नीचे आना है और यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसका आर्किटेक्चर। यहाँ पे 16 वेट लेयर्स है, 16 वेट लेयर्स, राइट। तो यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि फर्स्ट उनको इनपुट देना पड़ता है 224 बाय 224 आरजीबी फॉर्मेट में आपको कलर इमेज देनी पड़ती है। नेक्स्ट यहाँ पे उन्होंने कन्वोल्यूशन लेयर अप्लाई की है थ्री बाय थ्री फिल्टर्स और टोटल 64 फिल्टर्स है। और उसके बाद उन्होंने मैक्स पुल लेयर अप्लाई किया, उसके बाद कन्वोल्यूशन लेयर, यहाँ पे उन्होंने थ्री बाय थ्री और 128 फीचर मैप्स का इस्तेमाल किया। उसके बाद सेकंड मैक्स पुलिंग लेयर, उसके बाद थर्ड कन्वोल्यूशन लेयर 256 फिल्टर्स, उसके बाद 256 फीचर मैप्स, उसके बाद मैक्स पुलिंग लेयर, उसके बाद 512 फीचर मैप्स, उसके बाद मैक्स पुलिंग लेयर और लास्ट में उन्होंने जो कन्वोल्यूशन लेयर अप्लाई किया वहाँ पर भी उन्होंने 512 फीचर मैप्स लिए और उसके बाद लास्ट में उन्होंने यहाँ पे मैक्स पुलिंग लेयर अप्लाई किया है। नेक्स्ट उन्होंने जो इनपुट लेयर है मतलब फर्स्ट डेंस लेयर है, यहाँ पे उन्होंने 4096 यहाँ पे न्यूरॉन्स लिए, उसके बाद सेकंड डेंस लेयर है 4096 और उसके बाद जो लास्ट डेंस लेयर है मतलब आउटपुट लेयर, और आउटपुट लेयर में उन्होंने टोटल 1000 यहाँ पे न्यूरॉन्स का इस्तेमाल किया है क्योंकि डेटा सेट में टोटल 1000 क्लासेस थे। और जो एक्टिवेशन फंक्शन उन्होंने इस्तेमाल किया वो है सॉफ्ट मैक्स फंक्शन, क्योंकि यहाँ पे हमें प्रोबेबिलिटी चाहिए थी, टोटल 1000 यहाँ पे क्लास का इस्तेमाल किया गया था तो इसलिए उन्होंने यहाँ पे सॉफ्ट मैक्स का इस्तेमाल किया है।
और इसके बारे में आप आगे पढ़ना चाहते हो तो आपको क्या करना है, जस्ट इस पेपर को फॉलो करना है, आप इसके बारे में डीप में यहाँ पे पढ़ सकते हो। तो ये मेन सोर्सेस है VGG16 को पढ़ने के लिए, क्योंकि यही पेपर है जो इंट्रोड्यूस किया था VGG16 के लिए, राइट। अब हम पेपर को यहीं पे रखते हैं, आप डीप में पढ़ना चाहते हो तो इसको पढ़ सकते हो। और यहाँ पे अभी हम जंप कर चुके हैं गूगल कोलैब के ऊपर, आप कोई भी पाइथन आईडी का इस्तेमाल कर सकते हो। तो अभी हम क्या करेंगे, जो हमारा VGG16 है, जो इमेज नेट डेटा सेट के ऊपर ऑलरेडी ट्रेन है, वही मॉडल को हम यूज़ करेंगे और उसके बाद जो भी हमारे पास इमेजेस है उसको हम क्या करेंगे, प्रेडिक्ट करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको TensorFlow dot keras dot application से आपको VGG16 को इंपोर्ट करना है। नेक्स्ट हमारे पास जो डेटा रहेगा उसको हमें प्री प्रोसेस करना है। तो यहाँ पे हमने लिया है keras dot application dot V G G sixteen और वहाँ से हमने प्री प्रोसेस अंडरस्कोर इनपुट इसको इंपोर्ट किया है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, हमने TensorFlow dot keras dot application dot V G G sixteen वहाँ से हमने इंपोर्ट किया डिकोड अंडरस्कोर प्रेडिक्शन। ये हमने इंपोर्ट क्यों किया, क्योंकि जब हम प्रेडिक्ट करेंगे तो हमें एक कोड मिलेगा, राइट। कोड मतलब हमें एक नंबर मिलेगा और वो नंबर क्या हमें पता नहीं है। तो हमें क्या करना है, जो भी 1000 इमेजेस है उसकी क्लास है, उस क्लास को हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा और उसके बाद हम क्या करेंगे, उससे हम प्रेडिक्ट करेंगे कि भाई जो हमें वैल्यू मिले वो कौन से क्लास से बिलोंग करती है। नेक्स्ट हमने क्या किया, keras डॉट प्री प्रोसेसिंग से हमने इमेज को इंपोर्ट किया, नमपाई को, मैटप्लॉटलिब को, ओएस को और उसके बाद PIL से हमने पी इमेज को हमने इंपोर्ट किया, राइट। तो चलो सबसे पहले हम क्या करते हैं, VGG16 को इंपोर्ट करते हैं और उसके बाद हम रिक्वायर मॉडल को इंपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट हमें क्या करना है, हमारे पास जो इमेज रहेंगी, मतलब जो हमारा VGG16 है, वो जो इमेज की साइज है वो है 224 बाय 224, इस इमेज साइज के ऊपर वो ट्रेन हो चुका है। तो ऑब्वियसली हमें वही साइज की इमेज देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम एक साइज डिफाइन कर लेते हैं, विड्थ एंड हाइट। नेक्स्ट हमें क्या करना है, कुछ नहीं, हमें डायरेक्ट VGG16 जो हमारा मॉडल है उसको हमें यूज़ करना है। तो यहाँ पे हमने लिया VGG16 और उसके बाद वेट्स, और यहाँ पे हमारे पास वेट कौन से रहेंगे, इमेज नेट डेटा सेट के। और नेक्स्ट यहाँ पे हमने लिया include underscore top equals to true, मतलब इस मॉडल के हम सारे के सारे जो भी लेयर है उसका इस्तेमाल करेंगे। और नेक्स्ट हमने क्या किया, इनपुट अंडरस्कोर शेप, मतलब जो इमेज रहेंगी उसका हमने शेप यहाँ पे डिफाइन कर लिया है। और उसके बाद यहाँ पे हमने थ्री वैल्यू क्यों दी, क्योंकि हमारे पास कलर इमेज है। तो चलो अभी हमारे मॉडल को इंपोर्ट करते हैं। ध्यान रखना है, जब आप इस मॉडल को इंपोर्ट करेंगे तो आपके सिस्टम में डेटा कनेक्शन होना ज़रूरी है, क्योंकि ये मॉडल डाउनलोड होने वाला है आपके सिस्टम में, राइट। तो देख सकते हो अभी हमारा मॉडल ऑलरेडी डाउनलोड हो चुका है। अब हमें क्या करना है, हमें अभी कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ और सिर्फ हमारे इस मॉडल को इमेज देनी है और उसका दो प्रेडिक्ट करके दे देगा कि जो आपने इमेज दी वो कौन से क्लास से बिलोंग करती है। तो सबसे पहले हमें क्या है, हमारे पास इमेज का पाथ है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब हम यहाँ पे यहाँ पे हमने क्या किया, image dot load underscore image से हमने यहाँ पे क्या, हम इमेज को लोड करेंगे, तो इसलिए हमने इमेज का पाथ दिया है और हमारे इमेज का टारगेट साइज यहाँ पे हमने बता दिया है। नेक्स्ट हमने क्या किया, जो हमारे पास इमेज है उसको नमपाई अरे में कन्वर्ट कर लिया है, उसका हमने डायमेंशन थ्री से फोर डायमेंशन में कन्वर्ट कर लिया है और उसके बाद हमने प्री प्रोसेस किया है।
अब हमें क्या करना है, अब हमारे पास ऑलरेडी प्री प्रोसेस इमेज है, उस इमेज को हम क्या करेंगे, हमारा जो मॉडल है मॉडल अंडरस्कोर प्रेडिक्ट, इस मॉडल को हम क्या करेंगे दे देंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है डॉट प्रेडिक्ट और यहाँ पे हमने हमारी इमेज दे दी है और उसके बाद वर्बोज इक्वल्स टू हमने जीरो लिया है। इससे हमें एक वैल्यू मिलेंगी और उस वैल्यू का हमें क्लास क्या है हमें फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे डिकोड अंडरस्कोर प्रेडिक्ट, तो इससे हम क्या करेंगे जो भी हमें कोड मिलेगा उसको हम डिकोड करेंगे विथ लेबल के साथ और उसके बाद हमें लेबल यहाँ पे मिल जाएगा और लेबल में हमें दो वैल्यू मिलेंगी, कौन सी, एक लेबल मिलेगा और उसके बाद हमें उसका प्रोबेबिलिटी मिलेंगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारे पास जो एक्चुअल हमारे इमेज है उसको हम शो करेंगे और उसके बाद हम उसकी प्रोबेबिलिटी शो करेंगे और उसके बाद हम टाइटल शो करेंगे उसका और हम यहाँ पे एक्सिस ऑफ करेंगे और हम इमेज को शो करेंगे। तो चलो इस कोड को हम एग्जीक्यूट करते हैं और देखते हैं कि कितने सही तरीके से हमारा मॉडल प्रेडिक्ट करके हमें दे देता है। तो आप देख सकते हो एक्चुअल जो हमारे पास इमेज है वो लेमन की है और ये जो हमारा VGG16 मॉडल है उसने भी सही तरीके से प्रेडिक्ट कर लिया है कि भाई ये जो आपने पिक दी है, मतलब जो इमेज दी है वो लेमन है विथ 98.8% एक्यूरेसी के साथ। अब हम क्या करते हैं, हम दूसरी इमेज देते हैं। तो चलो इस सेल को हम एग्जीक्यूट करते हैं। यहाँ पे मैंने दूसरी इमेज का पाथ दिया है। तो देख सकते हो ये फ्लावर है, कौन सा फ्लावर है, ये डेजी फ्लावर है। और यहाँ पे जो हमारा VGG16 मॉडल है उसने भी बोल दिया कि आपने जो हमें इमेज दी है वो डेजी फ्लावर है विद 49.9% एक्यूरेसी के साथ। अब इससे हम क्या कर सकते हैं, हम सिंगल इमेज को प्रेडिक्ट करेंगे, लेकिन हमारे पास ढेर सारी इमेजेस है। इसमें आप देख सकते हो हमारे पास ढेर सारी इमेजेस है, मतलब टोटल 12 इमेजेस है। अब हम क्या करेंगे, ये सारे के सारे इमेज VGG16 हमारे प्री ट्रेन मॉडल को हम दे देंगे और उसके बाद देखते हैं कि हमारा मॉडल किस तरीके से इस इमेज को प्रेडिक्ट करता है। तो चलो अब हम नीचे आते हैं और यहाँ पे हमने क्या किया, जो भी हमारा फोल्डर है, जिस फोल्डर में इमेजेस है उस फोल्डर का आपने यहाँ पे पाथ दिया है। और उसके बाद हमने क्या किया, जो हमारा ओएस मॉडल है उसको हमने क्या किया, जो हमारा पाथ है वो पाथ दे दिया और वहाँ से हमें क्या मिलेगा, डॉट लिस्ट डायरेक्टरी, मतलब जितने भी हमारे पास फाइल्स रहेंगे उस फाइल का यहाँ पे हमें नाम मिल जाएगा। और उसके बाद हमने क्या किया, जो भी हम इमेज शो करेंगे उस इमेज का हम क्या करेंगे, यहाँ पे साइज डिफाइन करेंगे सिक्सटीन बाय ट्वेंटी रेशो में। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल लेंगे और उसकी वैल्यू हम जीरो लेंगे और हमें क्या करना है, हमारे पास टोटल अभी ट्वेल्व इमेजेस है, तो हम क्या करेंगे सबप्लॉट का इस्तेमाल करेंगे। तो सबप्लॉट में हम क्या करेंगे, फोर रोज एंड थ्री कॉलम्स में जो भी हमारे पास ट्वेल्व इमेजेस है उसको हम शो करेंगे। तो यहाँ पे हमने रो एंड कॉलम को डिफाइन कर लिया है। नेक्स्ट हमने यहाँ पे फॉर लूप लगाया है और यहाँ पे हम क्या करेंगे, वन बाय वन इमेज लेंगे और उस इमेज को हम क्या करेंगे, प्री प्रोसेस करेंगे और उसके बाद उसको प्रेडिक्ट करेंगे और उससे लेबल लेंगे। और नेक्स्ट हम क्या करेंगे, सबप्लॉट का इस्तेमाल करके जो भी सेल में उस इमेज को शो करना है उसको हम डिफाइन कर लेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, इमेज को शो करेंगे। तो चलो अब हम क्या करते हैं, एक साथ जो भी हमारे फोल्डर में टोटल इमेजेस है उस इमेजेस को हम क्या करेंगे, प्रेडिक्ट करेंगे और शो करेंगे। तो चलो इस सेल को मैं एग्जीक्यूट करता हूँ और देख सकते हो हमारा मॉडल है, उस मॉडल ने इमेजेस को प्रेडिक्ट कर लिया है। तो देख सकते हो ये फर्स्ट इमेज है लेमन, उसको सही तरीके से प्रेडिक्ट किया है। सेकंड इमेज देख सकते हो ये एप्पल है, लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, VGG16, यहाँ पे बोल रहा है पोमीग्रेनेट 99.7% एक्यूरेसी के साथ। देख सकते हो ये रॉन्ग प्रेडिक्शन है। नेक्स्ट है यहाँ पे आप देख सकते हो ये बुक्स है, लेकिन जो मॉडल है वो क्या बोल रहा है, पेंसिल बॉक्स है 57.4% एक्यूरेसी के साथ। तो ये भी गलत प्रेडिक्शन है। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हो ये डेस्कटॉप कंप्यूटर है और मॉडल सही बोल रहा है 44.0% एक्यूरेसी के साथ।
यहाँ पे आप देख सकते हो ये पर्सन है, लेकिन इसको क्या बोल रहा है, काउबॉय और हैट बोल रहा है नाइन परसेंट, तो ये गलत प्रेडिक्शन है। उसके बाद ये कुत्ता है देख सकते हो, और इसकी जो प्रजाति है मतलब उसकी जो वेराइटी है वो क्या है, बल मस्टिफ, ये सही प्रेडिक्शन है 96.5% एक्यूरेसी के साथ। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हो ये डेजी फ्लावर है और इसको भी सही तरीके से प्रेडिक्ट किया है 49.9% एक्यूरेसी के साथ। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये बहुत गलत प्रेडिक्शन है, ये बच्चा बच्चा जानता है कि ये क्या है, ये गुलाब का फूल है, राइट। और जो हमारा मॉडल है वो क्या बोल रहा है, वो कैबेज और बटरफ्लाई है 12.1 एक्यूरेसी के साथ, तो एक गलत प्रेडिक्शन दिया है। उसके बाद जैसे तो ये टेडी बियर है और यहाँ पे प्रेडिक्ट कर लिया ये टेडी है 99.3% के साथ। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये सोफा है और सोफे के ऊपर एक महिला बैठी है और हमारा मॉडल क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि भाई स्टूडियो कोच है 62.1% के साथ। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये इंडियन एलिफेंट है, लेकिन यहाँ पे गलत प्रेडिक्ट किया है बेडलिंगटन टेरियर 95.6% के साथ। अब यहाँ पे आप देखते हो ये फ्लावर भी है और यहाँ पे बटरफ्लाई भी है, लेकिन यहाँ पे हमें प्रेडिक्शन कौन सा मिला है, एडमिरल 97.6% के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ढेर सारे इमेजेस है जो हमारा VGG16 मॉडल सही तरीके से उसको प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहा है, लेकिन ये इमेज को प्रेडिक्ट करना उतना डिफिकल्ट टास्क भी नहीं है, बट यहाँ पे जो VGG16 है वो सही तरीके से प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहा है। तो ये प्रॉब्लम होता है जो हमारा प्री ट्रेन मॉडल है उसको हमें यूज़ करने का। तो हम क्या कर सकते हैं, जो हमारा प्री ट्रेन मॉडल है उसका इस्तेमाल करके हमारे डेटा सेट के ऊपर हम उसको ट्रेन कर सकते हैं और उसके बाद वो हमें अच्छी खासी एक्यूरेसी प्रदान करता है। तो इसके बारे में हम क्या करेंगे, आने वाले नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम इसको यहीं पे रख देते हैं और जो भी हमने आज इस ट्यूटोरियल में देखा है उसको आपको सोर्स कोड चाहिए तो जस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पर आपको ये सोर्स कोड डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। तो जो आने वाला ट्यूटोरियल है वहाँ पे हम क्या करेंगे, इंसेप्शन जो हमारा वर्जन थ्री मॉडल है उसको हम यूज़ करेंगे, जो ऑलरेडी प्री ट्रेन है, अलेक्सनेट है, रेजनेट है, तो ऐसे मॉडल को हम क्या करेंगे आने वाले ट्यूटोरियल में डिस्कस करेंगे। तो चलो अभी हम क्या करते हैं, हम इस ट्यूटोरियल को ए पे एंड करते हैं और अब हम मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।